डॉक्टर शलप बंसल, रेडियोलोजिस्ट जो 20 वर्षों से हेल्थ केर में एक सुप्रसिद नाम है, जिन्हें देश्व विदेश में क्रॉस सेक्शनल इमेजरिंग करने का अनभव प्राप्त है. और अपने इसी अनभव और एक्सपेटीज के साथ डॉक्टर बंसल लेकर आये हैं एक स्टेट अफ दियार्थ डाइगनोस्टिक सेंटर. पड़ों को मशीनों द्वारा उत्पन अत्यधिक शोर से होने वाले दिक्कतों, जैसे क्लॉस्ट्रफोबिया वो एंग्जाइटी को ध्यान में रखते हुए. हमने एक हाइटेक आउडियो विज्वल, MRI सिस्टम लगाया है. टेसला इमिजरिंग और डाइगनोस्टिक सेंटर. इस परक्रण में कई बड़े अफसरों की सनलिप्तता निकल कर सामने आई है. आज मुलाकात की बाद भी अफसरों की हीला हवाली ही नजर आई. इस मौके पर मीडिया से वारता करते हुआ मितार ठाकुर ने यह कहा. लगभग 500 करोड का कंकड कहरा शत्र में जो भूमी भोताला हुआ है सरकार की भूमी को गवन कर लिया गया है. और 6 F.I.R. लगभग 6 महिने से विभिने थानों में दर्ज हैं. पुलीच इसमें सक्षम कारवाई नहीं कर रही है. न तो गैंग्स्टर आक्ट में कारवाई हुई है. न सरकारी भूमी वापस ली गई है. न जो धनरासी वर्षूली होनी थी वह ली गई है. मैं इस मामले में करकर खिरात हाने गया था. CEO से मिला और अब कमिश्टर के आया हूँ. ADG से मुलाकात करूँगा. हमारी यह मांग है आजाद अधिकार से ना की. कि इस मामले में हर बिंदू पर ठोस कारवाई हो. गैंग्स्टर आक्ट की कारवाई हो. संपत्ती जब्त हो. जो उनके खिलाफ दंड निमान साल लगना चाहिए. उसकी वसूली हो. तमाम मुद्दों पे साफ्ट हैंडलिंग किया जा रहा है. शासन प्रशासन द्वारा. और इस बात के आरोप हैं. कि अनुचित कारणों से इस प्रकार से किया जा रहा है. कमिश्टर के हाँ जो बात चित हुई है. उसके मुख रूप से जो चार बिंदू हमने वहाँ प्रसुत किये हैं अपने पत्रक में. जिनमें की धनराशी की वसूली का मामला है. सरकारी भूमी का चिकर्मन को हटाने का मामला है. तहसील से रिकॉर्ड तत्काल भेचने का मामला है. इनके सम्मद में हमें आश्रस्त किया गया है कि अब दिल्कुल विलंब नहीं होगा. हम इस बात का इंतिजार करेंगे कि शिग्र कारवाई हो. अगर नहीं होता है तो इस सम्मद में हम अग्रिम कारवाई करेंगे. इस ख़बर में फिलाल इतना है. आप देखते हैं फास्वाइट वाट वे. नमस्कार.